दोस्तों, IGNOU में काफ़ी सारे कोर्सेज में स्टूडेंट्स ऑफलाइन ही एडमिशन लेते हैं, क्योंकि कुछ विशेष जो है कैटेगरी के स्टूडेंट्स होते हैं जिनको कि इसमें बेनिफिट मिलता है, जो कि ऑनलाइन अगर वो एडमिशन कराते हैं तो उनको बेनिफिट लेने में फिर प्रॉब्लम आती है। इसलिए काफ़ी सारे स्टूडेंट्स जो है OFFLINE Admission कराते हैं। एडमिशन कराने के बाद उनको काफ़ी समस्या आती है। बहुत सारे स्टूडेंट्स का जो Enrollment no होता है वो उनको उनके स्टडी मटेरियल के साथ भेज दिया जाता है, लेकिन बहुत सारे स्टूडेंट्स को टाइम पर नहीं मिल पाता है जो उनका स्टडी मटेरियल होता है। ऐसे में वो टाइम सर टाइम से असाइनमेंट नहीं बना पाते, जमा नहीं करवा पाते, इसके कारण उनको काफ़ी दिक्कत आती है। तो इसके लिए उनको घर बैठे कैसे वो अपना Enrollment no ले सकते हैं और कैसे जो है अपनी असाइनमेंट बना सकते हैं, कैसे अपना re-registration का फार्म भर सकते हैं या Exam form जो है वो घर बैठे भर सकते हैं, या फिर अपना जो है Enrollment no लेने के बाद अपने जो भी उनका एडमिशन है उसका स्टेटस कैसे चेक कर सकते हैं। तो इसके लिए हम आपको दिखाने जा रहे हैं कि आपने करना क्या है। तो आपने सबसे पहले तो IGNOU को कॉन्टैक्ट करना है। तो यहाँ पर जो आपको कुछ नंबर दिए गए हैं जहाँ पर आप कांटेक्ट करके जानकारी ले सकते हैं। अगर यहाँ से आपकी बात नहीं बनती, यहाँ से आपको जानकारी नहीं मिलती, ये जो स्क्रीन पर आप देख रहे हैं यहाँ पर जो है दिए गए हैं किस समस्या के बारे में समाधान के लिए आप कहाँ पर संपर्क कर सकते हैं। तो यहाँ पर आपको जो ये नंबर दिए गए हैं, इसके अलावा करना क्या है, ये आपको IGNOU की साइट से मिल जाएंगे। IGNOU की साइट पर जैसे विजिट करें तो यहाँ पर कॉन्टैक्ट अस पर क्लिक करते ही मिल जाएंगे आपको। इसके अलावा जो भी आपका रीजनल सेंटर है, दिखा देते हैं हम आपको यहाँ पर एक बार रीजनल सेंटर दिखा देते हैं, कहाँ गया। तो यहाँ पर जो भी आपका रीजनल सेंटर है, यहाँ पर देखिए जैसे कि हमारा यहाँ पर रीजनल सेंटर करनाल है, कोड 10 है करनाल का। तो यहाँ पर रीजनल सेंटर से भी कांटेक्ट कर सकते हैं। यहाँ पर जैसे कॉन्टैक्ट अस पर क्लिक करते हैं तो रीजनल सेंटर पर भी जो भी आपका रीजनल सेंटर है वहाँ पर आप कांटेक्ट भी कर सकते हैं, मेल भी डाल सकते हैं। और इसके अलावा जो हम आपको ये अभी दिखा रहे हैं, यहाँ पर जो आप ये एक लिस्ट देख रहे हैं, यहाँ पर ईमेल आईडी, टेलीफोन नंबर दिए गए हैं, जो भी ऑफिशियल डील करते हैं स्टूडेंट्स की जो भी समस्याएं होती हैं उनके बारे में। तो यहाँ पर ये जो बाएं हाथ की तरफ आप देख रहे हैं जहाँ पर ग्रीवेंस लिखा हो, यहाँ पर जो भी समस्या है वो बताई गई है, यानी कि इस समस्या के बारे में आपको ईमेल आईडी दी गई है, कौन यहाँ पर इस समस्या का समाधान करने वाले, कौन कंसर्न्ड पर्सन है। तो यहाँ पर फ़ोन नंबर भी दिया गया है और फ़ोन नंबर पर किसके साथ बात होगी वो भी यहाँ पर बताया गया है, कौन यहाँ पर कॉल अटेंड करते हैं। तो यहाँ पर ईमेल के लिए अलग व्यक्ति है और फ़ोन नंबर के लिए अलग। तो यहाँ पर अगर आपने अपना Enrollment no जानना है तो यहाँ पर सबसे पहले या फिर जो भी आपका कोर्स है, कोर्स के अकॉर्डिंग आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। जो भी यहाँ पर ईमेल दी गई है, देखिए आपको साफ दिखाई दे रही होंगी यहाँ पर। Master degree program, bachelor degree program, bachelor degree program, post graduation certificate program, practical exam, lab courses, verification of grade card, assignment, project, degree diploma issue, official transcript transcript, public information officer. तो यहाँ पर जो है आप कॉन्टैक्ट कर सकते हैं। तो आपने करना क्या है, अगर आपने Enrollment no लेना है या फिर आपकी कोई भी जानकारी है जो आपके पास नहीं है, आप IGNOU से प्राप्त करना चाहते हैं, ज़्यादातर तो Enrollment no की ही समस्या आती है, तो आपने करना क्या है वो हम आपको दिखा देते हैं। तो यहाँ पर जैसे ही हम यहाँ पर मेल करना है, जो मेन IGNOU का जो सेंटर है वहाँ पर, उसमें लिखना क्या आपने, आप जैसे अपनी ईमेल से मेल करेंगे तो यहाँ पर लिखना है, तो यहाँ पर आपने सब्जेक्ट में लिख देना और उसके बाद आपने क्या लिखना है कि आपने जो है किस कोर्स के तहत एडमिशन लिया था, कब एडमिशन लिया था, और आपका जो कंट्रोल नंबर है वो क्या है, आपका प्रोग्राम कौन सा था, और आपका नाम क्या है, फादर नेम क्या है, मदर नेम क्या है, जो आपका यहाँ पर कंट्रोल नंबर भी आपने बता देना है। ये डिटेल्स आपने साझा कर देनी है, यानी कि डिटेल्स लिख के। और इसके बाद जो भी आपने फ़ीस भरी थी, यानी कि यहाँ पर ये भी लिखना है कि आपने जो फ़ीस पे करी थी वो आपने उस दिन पे करी थी और उस बैंक के थ्रू पे करी थी, और यहाँ पर जो आपने वो फाइल अटैच कर देनी है, यानी कि जो भी आपके पास वो डिटेल है, जो आपके पास स्लिप है फ़ीस भरने की, उसकी फ़ोटो खींच के आपने यहाँ पर अपलोड कर देनी है। तो वो यहाँ पर तो इस मेल आईडी पर जैसे ही भेजेंगे, IGNOU की मेल आईडी है, तो यहाँ पर से क्या होगा, आपका जो भी रीजनल सेंटर है, जो भी आपका रीजनल सेंटर है, वहाँ पर रीजनल सेंटर पर जो भी डीलिंग हेड होंगे की जाएगी, वहाँ पर जो भी डीलिंग हेड बैठे हैं उनको ये समस्या का समाधान करने के लिए बोला जाएगा। तो आपका जो भी रीजनल सेंटर है उसकी तरफ से भी आपको मेल आएगी, वहाँ पर भी आपने क्या करना है, ये सारी जानकारी साझा कर देनी है। जैसे कि हम आपको दिखा देते हैं मेल किस तरह से जो है आपके रीजनल सेंटर की तरफ से आ सकती है। तो यहाँ पर देखिए कुछ इस तरह से जो है आपका जो भी रीजनल सेंटर होगा उनकी तरफ से जो भी डीलिंग हेड होंगे उनकी तरफ से आपको एक मेल आएगी, जिसमें कि आपसे पूछा जाएगा कि आप अपना कंप्लीट नेम बताइए, फादर नेम बताइए, डिमांड ड्राफ्ट नंबर भी बताइए, डेट के साथ बैंक का नाम भी बताइए और एड्रेस भी बताइए, तो जिससे कि आपकी जो है जानकारी देने में आपके लिए आसानी हो, वो आसानी से आपकी जानकारी ढूंढ कर आपको दे दें। तो इसके बाद आपने करना क्या है, जो भी डिटेल उनके द्वारा पूछी गई है वो आपने बता देनी है। आपका नाम, फादर नेम, जो भी आपका कोर्स था, एप्लीकेशन नंबर, कंट्रोल नंबर, जो भी डिमांड ड्राफ्ट नंबर था, या फिर जो भी आपने फ़ीस भरी थी उसकी जो रिसिप्ट है वो आपने भेज देनी है, उसकी जो डिटेल है वो भी लिख देनी है। तो उसके बाद उनकी तरफ से जो आपको रिप्लाई आ जाएगा। रिप्लाई में हंड्रेड परसेंट आपको चांसेस हैं कि आपको रिप्लाई मिलेगा और आपका Enrollment no बता दिया जाएगा। लेकिन इस प्रोसीजर में हो सकता है थोड़ा लंबा टाइम लग जाए, कि आपका सात दिन लग जाए, दस दिन लग जाए, पंद्रह दिन भी लग सकते हैं, लेकिन आपका ये घर बैठे मिल जाएगा। यहाँ पर हम आपको दिखा देते हैं हमारे, देखिए ये आपको जो है Enrollment no ये भेज दिया जाएगा, आपका प्रोग्राम बता दिया जाएगा, नाम, फादर नेम, ये डिटेल्स आपको भेज दी जाएंगी। मेन आपका है, आपने Enrollment no लेना था तो आपको Enrollment no मिल चुका है, मिल, मिल जाएगा। तो इसको आपने चेक कैसे करना, तो जैसे ही आप IGNOU की साइट पर आते हैं तो यहाँ पर जैसे IGNOU का होम पेज है, यहाँ पर जो ये आपका एनरोलमेंट, ये जो भी आप एडमिशन स्टेटस देखते हैं तो यहाँ पर Enrollment no डाल देना है, नीचे जो आपका प्रोग्राम है वो सिलेक्ट कर लेना है। फिर उसके बाद आपने डेट ऑफ बर्थ भर के लॉगिन कर देना है। जो भी आपकी जानकारी आपने जो स्टडी सेंटर सेलेक्ट किया है, जो आपने सब्जेक्ट सेलेक्ट किए हैं, वो सारी जानकारी आपको मिल जाएगी। और बात करें आप re-registration कैसे कर सकते हैं, तो re-registration के लिए यहाँ से क्लिक कर सकते हैं। यहाँ पर जो है आप इसको टिक करके फर्दर यहाँ पर अगले पेज पर जाकर यहाँ पर सबसे पहले आपने क्या करना होगा, नया रजिस्ट्रेशन करना है अपना प्रोग्राम सेलेक्ट करके, जो भी आपका प्रोग्राम है जिनके लिए अभी ऑनलाइन सुविधा है और काफ़ी के लिए पच्चीस तारीख के बाद कर दी जाएगी। तो यहाँ पर आपने प्रोग्राम सेलेक्ट कर लेना है, नाम और यहाँ पर Enrollment no और कैप्चा भर के आपने सबमिट कर देना है। और जो भी आपका ईमेल आईडी या मोबाइल नंबर है वो कोशिश करें कि आप अपना ही डालें, क्योंकि इससे आपकी, आपको ही सुविधा होगी, बाद में आपको दिक्कत नहीं होगी। और अगर आपने भरना है Exam form तो कैसे भर सकते हैं, तो यहाँ पर देखिए, यहाँ पर नीचे आकर इस पर टिक कर देते हैं, प्रोसीड टू फिल पर कर देते हैं। तो यहाँ पर आपने क्या करना है, आपका जो भी प्रोग्राम कोड है, बीए का है, बीएजी का है, जो भी आपका प्रोग्राम कोड है, यहाँ पर आपने डालना है Enrollment no। फिर आपने जो भी आपका रीजन है यानी कि रीजनल सेंटर है जो आपका, वो सेलेक्ट कर लेना है। फिर आपने सबमिट पर क्लिक कर देना है। सबमिट पर क्लिक करने के बाद होगा कि आपका एक पेज ओपन हो जाएगा जहाँ पर आपकी जानकारी भी दी गई होगी। वहाँ पर आपने क्या करना है, अपनी डेट ऑफ बर्थ सेलेक्ट करनी है, जहाँ पर आप एग्ज़ाम देना चाहते हैं वो अपने एग्ज़ाम सेंटर सेलेक्ट कर लेना है। ध्यान रखिए आप एग्ज़ाम सेंटर चेंज कर सकते हैं जब भी आप एग्ज़ाम दे रहे हैं उससे पहले, लेकिन आपका जो स्टडी सेंटर है वो वही रहेगा जो आपने कोर्स में एक बार सेलेक्ट कर लिया। एग्ज़ाम सेंटर आप बार बार चेंज कर सकते हैं। तो वहाँ पर आपने अपनी जो ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर है वो ध्यान से चेक कर लेना है। जो भी आप सब्जेक्ट के पेपर देना चाहते हैं वो सब्जेक्ट सेलेक्ट कर लेने हैं। तो जैसे ही वहाँ पर आपने जो भी आपका डेट ऑफ बर्थ हो गई, आपका जेंडर हो गया, ये सारी डिटेल्स वहाँ पर आप भर सकते हैं, अच्छे से सिलेक्ट कर सकते हैं और अपना आधार नंबर भी डाल सकते हैं। वहाँ पर आपको ऑप्शन दिया गया है, आपकी मर्जी है, आप सिलेक्ट करना चाहते हैं, आप देना चाहते हैं, नहीं देना चाहते। तो वहाँ पर जैसे आप अपने जो भी सब्जेक्ट होंगे वो सेलेक्ट करेंगे, वहाँ पर आपकी सारी लिस्ट आ जाएगी। अगर आप फर्स्ट ईयर में तो सिर्फ फर्स्ट ईयर की, सेकंड ईयर में तो फर्स्ट ईयर सेकंड ईयर सारे सब्जेक्ट आएंगे, फाइनल में है तो फर्स्ट ईयर से लेके फाइनल तक जो पेपर आपने दे दिए हैं, जो भी रह रहे हैं सारे जो है वहाँ पर शो हो जाएंगे। जो भी आपने सेलेक्ट करे थे सिर्फ वही शो होंगे। जो दिए हैं या आपने फेल किए हैं पास किए उसका कोई मतलब नहीं है, लेकिन वहाँ पर जो भी आपके टोटल सब्जेक्ट हैं वहाँ पर शो हो जाएंगे। तो वहाँ से जो सिलेक्ट करके आप अपना वहाँ पर सबमिट करेंगे, जैसे ही वहाँ पर ऑप्शन आएगा कि आपकी असाइनमेंट सबमिट करने से पहले ऑप्शन आएगा कि आपने असाइनमेंट सबमिट करवा दी है, तो वो आप, आप वहाँ पर येस करके सबमिट कर सकते हैं। जैसे ही सबमिट करेंगे वहाँ पर आपको पेमेंट के लिए दो गेटवे आ जाएंगे, एच डी एफ सी और I D B I. I D B I अगर आपके पास H D F H D F C के अलावा किसी और बैंक का कार्ड है तो वहाँ से आप उसके पेमेंट गेटवे के थ्रू पेमेंट कर सकते हैं। और अगर आपके पास एच डी एफ सी का है तो आप एच डी एफ सी वाले पेमेंट गेटवे से पेमेंट कर सकते हो। और यहाँ पर एक एग्ज़ाम की यानी कि एक पेपर की जो फीस है एक सब्जेक्ट की वो डेढ़ सौ रुपये है, एक सौ पचास रुपये। तो जितने आपके सब्जेक्ट होंगे मल्टीप्लाई बाय वन फिफ्टी, तो वो टोटल पेमेंट आपकी बन जाएगी। और इस तरह से जो आप घर बैठे ही अपना Exam form भर सकते हैं, Re-registration कर सकते हैं और असाइनमेंट बनाकर अपनी असाइनमेंट अपलोड भी कर सकते हैं।